तो बच्चों कैसे हैं आप सब? बहुत बहुत स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आज का ये वीडियो बहुत ज़्यादा खास होने वाला है, एक कह सकते हैं बहुत डिमांडेड वाला वीडियो होने वाला है, मतलब बहुत डिमांड थी इस वीडियो की हमारे चैनल पे कि sir please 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 geography का जो सैंपल पेपर है उसको हिंदी में ट्रांसलेट करके और फुल्ली सॉल्व करके बताइए, जैसे आपने पॉलिटिकल साइंस का, हिस्ट्री का, ठीक है, इस सब्जेक्ट्स का ट्रांसलेट करके समझाया हमें, तो Geography का यानी कि भूगोल का भी ट्रांसलेट करके बताइए। तो फाइनली ये वीडियो लेकर के आ चुका हूँ। I know कि मैंने प्रॉमिस किया था कि ये वीडियो साढ़े सात बजे आपको मिल जाएगा, लेकिन ये वीडियो थोड़ा सा लेट मिलेगा आपको। अब ये एग्जैक्ट टाइम नहीं बता सकता मैं कि कब अपलोड होगा ये, लेकिन अभी जो टाइम हो रहा है जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ छः बज के बयालीस मिनट हो रहा है शाम का। और इस वीडियो के लिए जो पीडीएफ आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, इस पीडीएफ को बनाने में मुझे ढाई से तीन घंटे लगे हैं। आप सोच लीजिए वीडियो बनाने का टाइम अलग और इसको अपलोड करना, थंबनेल, टाइटल, टैग, ये सब सब कुछ करना, इन सबको अगर जोड़ दिया जाए ना तो आज का पूरा दिन मेरा मान लीजिए लगभग पूरा दिन जो फ्री टाइम होता है एक तरह से, वो पूरा दिन पाँच से साढ़े पाँच या छः घंटे के आसपास इस वीडियो को बनाने में और आप तक पहुंचाने में ही चला गया। तो इतनी मेहनत के लिए बच्चों एक लाइक ज़रूर कीजिएगा इस वीडियो को, जितना ज़्यादा से ज़्यादा लाइक होगा इस वीडियो का हमारा मोटिवेशन बढ़ता है इसी तरह के कंटेंट, यूनिक कंटेंट आपके लिए अपलोड करने के लिए। चलिए अब ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और अपनी वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Class_12th का जो आपका Geography सब्जेक्ट है, हिंदी में जिसको भूगोल बोलते हैं, उसका ये सैम्पल पेपर है टर्म वन एग्जामिनेशंस के लिए। और जो हमारा सेशन होने वाला है वो 2021-22 सेशन है Class_12th का। इस सैम्पल पेपर यानी कि ये जो क्वेश्चन पेपर है कह सकते हैं आप, इसमें इसको करने का जो टाइम अलाउड किया जाता है आपको वो आपका नब्बे मिनट किया जाता है, यानी कि तीन घंटे, जाहिर सी बात है। और जो मैक्सिमम मार्क्स है वो आपका थर्टी फाइव है। आगे चलते हैं बच्चों, आप देखिए यहाँ पर सामान्य निर्देश दिया हुआ है, अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ लीजिए, मैं छो जो मुख्य मुख्य बातें हैं वो आपको बता देता हूँ। तो देखिए सामान्य निर्देश यानी इंग्लिश में इसको जनरल इंस्ट्रक्शंस बोलते हैं। इसके अंदर मोटी मोटी बातें बता रखी हैं कि प्रश्न पत्र में तीन खंड है, यानी कि तीन सेक्शंस में डिवाइड किया गया है, ए बी सी है, ठीक है। उसी हिसाब से यहाँ पर बता रखा है कि खंड ए जो है आपका, उसमें प्रश्न जो है आपके वो चौबीस प्रश्न हैं और चौबीस प्रश्नों में से केवल आपको बीस प्रश्न, ट्वेंटी प्रश्न यानी बीस प्रश्नों को हल करना है। अब देखिए तीसरे में क्या बोल रहा है कि खंड बी यानी कि सेक्शन बी जो है आपका, सेक्शन बी के अंदर भी चौबीस प्रश्न हैं, उसमें से भी केवल आपको बीस प्रश्नों को हल करना है, उसी के अंदर मानचित्र वगैरह सब कुछ इंक्लूड होगा। आगे चलते हैं, आगे देखिए क्या बोल रखा है सामान्य निर्देश कि खंड सी जो है आपका यानी सेक्शन सी के अंदर बारह प्रश्न हैं यानी ट्वेल्व क्वेश्चन है, उसमें से कोई दस प्रश्न यानी कि दस क्वेश्चन को आपको आ, कह सकते हैं वहाँ पर अटैम्प्ट करना है और उसी के अंदर आपका जो है सो कि स्रोत आधारित प्रश्न वगैरह सारे चीज़ इंक्लूड हो जाएगा। और आगे चले तो पाँचवें में देखिए, पाँचवें पॉइंट में बता रखा है कि सभी प्रश्नों के समान अंक है और यहाँ पर बोल रखा है छठे में कि कोई नकारात्मक अंकन नहीं है, यानी कि नेगेटिव मार्किंग इसमें नहीं रखी गई है। तो ये आपका सामान्य निर्देश था जो आमतौर पर जब आप बोर्ड एग्ज़ाम देते हैं तो उसमें आपको पढ़ लेना चाहिए, इससे आपको बेनिफिट रहता है पेपर को समझने में, पैटर्न क्या है, सारी चीज़ें, ठीक है। तो चलिए अब अपने मेन वीडियो को हम शुरू करते हैं। सबसे पहला जो आता है हमारा वो आता है सेक्शन ए, खंड क बोलते हैं इसको हिंदी में। इसके अंदर जो क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है बच्चों, क्वेश्चन को एक बार ध्यान से समझ लीजिए। क्वेश्चन पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से किस केंद्र शासित प्रदेश में जनसंख्या का घनत्व सबसे अधिक है, ठीक है। यहाँ पर ध्यान रखिएगा, पूछ रहा है केंद्र शासित प्रदेश में। आगे चलते हैं, देखिए यहाँ पर चार ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे बच्चों, यहाँ पर आप देख भी पा रहे होंगे। पहला है बच्चों आपका, यहाँ पर देख रहे हैं आप एनसीटी दिल्ली, ठीक है। दूसरा है आपका अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, और तीसरा है चंडीगढ़, चौथा है पांडुचेरी। तो इसका जो सही उत्तर होगा बच्चों वो होगा आपका एनसीटी दिल्ली जो है आपका, ठीक है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे पहला ऑप्शन एनसीटी दिल्ली इसका सही उत्तर है कि किस केंद्र शासित प्रदेश में जनसंख्या का घनत्व सबसे अधिक है। तो आई होप कि ये पहला क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा बच्चों। आगे चलते हैं, दूसरा प्रश्न देख लेते हैं बच्चों। दूसरा प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे, तो इसमें पूछ रहा है कि निम्नलिखित दृष्टिकोण को, जो दृष्टिकोण है उनको उनके विकास के अनुसार अनुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित करें, यानी कि कह सकते हैं आप सीरियल वाइज हमें इसको लगाना है। तो यहाँ पर भी आप चार ऑप्शन देख सकते हैं। पहला है स्थानिक संगठन, दूसरा है क्षेत्रीय दृष्टिकोण, तीसरा है क्षेत्रीय भिन्नता और चौथा है आपका मानवतावादी दृष्टिकोण। तो इसका जो सही उत्तर होगा बच्चों दूसरे क्वेश्चन का, यहाँ पर आप देख सकते हैं वो होगा आपका सी, ठीक है। ये सी इसका सही उत्तर होगा। जो सी में देखिए पहले दूसरा आएगा, फिर तीसरा, फिर पहला और चौथा। तो इस तरह से इसको हम लोग सीरियल वाइज लगाएंगे। तो आई होप कि ये क्वेश्चन भी आपको क्लियर हो गया होगा बच्चों। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए बच्चों। तीसरा प्रश्न पूछ रहा है हमसे कि पन्ना, पाला, ठीक है, यहाँ पारा लिखा है यानी ये पाला होगा आपका, पल्ली, नगला और ढानी, ढानी नहीं होना चाहिए यहाँ पर, कुछ और होगा। निम्नलिखित में से किस बस्तियों के उदाहरण है, यानी कि अलग-अलग बस्तियों के नाम बता दिया और अब बोल रहा है कि ये जो यहाँ पर लिखे हुए हैं क्वेश्चन के अंदर ये किन, मतलब किस प्रकार की बस्ती के उदाहरण है आपके, ठीक है। तो, तो तीसरा क्वेश्चन है बच्चों, इसका सही उत्तर, उत्तर होगा यहाँ पर आप देख सकते हैं। पहले देखिए चार ऑप्शन दे रखा है इसका। पहला है संकुल बस्तियाँ, दूसरा है अर्ध संकुल बस्तियाँ, तीसरा है बिखरी हुई बस्तियाँ और चौथा है बस्तियाँ बस्तियाँ। तो ये फोर्थ वाला ऑप्शन इसका सही होगा, ठीक है। ये बस्तियाँ बस्तियाँ नहीं होगा ये, क्योंकि ट्रांसलेट थोड़ा सा इधर उधर हुआ है। मैं आपको ट्रांसलेशन के बारे में भी थोड़ा सा बता दूंगा। इंग्लिश में इसको हैमलेटेड सेटलमेंट्स कहेंगे और हिंदी में क्या कहेंगे आपको मैं यहाँ पर एडिट कर दूंगा, आप यहाँ पर अभी पढ़ पा रहे होंगे, स्क्रीन के ऊपर आपको दिख रहा होगा, हिंदी में ये चीज़ इसको कहेंगे, ठीक है। फोर्थ वाला ऑप्शन इसका सही होगा। और यहाँ पर मैं एक चीज़ इंक्लूड कर देता हूँ बच्चों, ये जो पीडीएफ मैंने ट्रांसलेट किया है ये इंग्लिश टू हिंदी में ट्रांसलेट किया है, तो कई क्वेश्चंस मिलेंगे आपको या कई ऑप्शंस में आप देखेंगे मात्राओं की गलतियाँ, शब्दों में गलतियाँ मिलेंगी आपको। ये मैं अभी मेंशन कर देता हूँ, वैसे तो वीडियो के शुरू में ही मेंशन करता हूँ ये मैं।
तो यहाँ पर अगर आपको गलतियाँ मिले और मैं उन्हीं गलतियों के साथ बोलता चला जाऊँ तो आप ये मत समझ लीजिएगा कि सर गलत बता रहे हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि पूरा का पूरा इंग्लिश में सैंपल पेपर होता है तो इसको हिंदी में ट्रांसलेट करने में बहुत प्रॉब्लम्स आती हैं। आप कभी करके देखिएगा, आपको पता चलेगा, ठीक है। तो अगर आपको आता है वहाँ पर जो चीज़ गलत है, अगर आप उसको सही कर सकते हैं तो सही आंसर जो है कमेंट करके बता दीजिए। तो क्या होगा, अगर आप सही कमेंट करके बताएंगे तो उससे चार बच्चे और आपके कमेंट को लाइक करेंगे और चार बच्चे और जान पाएंगे कि इसका सही ऑप्शन क्या है, ठीक है। तो ये चीज़ है। नेगेटिव कमेंट करने से अच्छा है चार बच्चों की, चार आपके जो मित्र हैं उनकी भलाई कर दे और आपके कमेंट पे चार लाइक आ जाए, ठीक है। तो ये चीज़ है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए बच्चों। चौथा प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे कि केंद्र सरकार द्वारा प्रायोजित निम्नलिखित में से किस कार्यक्रम का उद्देश्य ग्रामीण आबादी को पीने और सिंचाई, मत्स्य पालन यानी मछली पालन और वनीकरण यानी कि पेड़ पौधे लगाना, वनों को और हरा भरा बनाने के लिए पानी के संरक्षण के लिए सक्षम बनाना है, ठीक है। ये कार्यक्रम की बात कर रहा है। तो यहाँ पर आप चार ऑप्शंस देख पा रहे होंगे बच्चों। पहला है आपका अरवरी पानी संसद, दूसरा है आपका हरियाली, तीसरा है नीरू मीरू और चौथा है नर्मदा बचाओ, ठीक है। तो यहाँ पर जो सही उत्तर होगा बच्चों इसका वो होगा आपका हरियाली। अब मैंने एक क्वेश्चन भी पूछा था Geography का, जो लास्ट वीडियो मैंने डाला था, लास्ट या सेकंड लास्ट था, उसके अंदर मैंने क्वेश्चन पूछा था कि हरियाली से क्या तात्पर्य है। तो एक बच्चा कमेंट कर रहा है कि सर हरियाली का मतलब हरा भरा पेड़, पूरा पृथ्वी को हरा भरा कर देना, इस टाइप से कमेंट किया बच्चे ने। तो मैं और कृष्णा सर जो है हंसते रह गए कमेंट देख करके कि मतलब हरियाली का, देखो हरियाली मैं मानता हूँ कि हाँ हरियाली सुनते ही हमारे दिमाग में आता है कि हरा भरा चीज़, लेकिन आप Class_12th की Geography पढ़ रहे हैं, मैं Geography जो अब आपको पढ़ा रहा हूँ तब मैंने ये क्वेश्चन पूछा कि हरियाली क्या है। तो आपकी जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग हरियाली नहीं है ये। हरियाली का मतलब आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ, वो केंद्र शासित जो सॉरी केंद्र सरकार द्वारा चलाया गया यानी सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा चलाया गया एक परियोजना है कह सकते हैं, जिसका मुख्य मतलब ये जो कार्यक्रम है इसका मुख्य उद्देश्य यही है कि ग्रामीण आबादी यानी जो गाँव में रहने वाली आबादी है ना, उनको सिंचाई के लिए पानी उपलब्ध कराना, ठीक है, खेतों में सिंचाई जो करते हैं वो वाला पानी, और मछली वगैरह यानी मत्स्य पालन के लिए, वनीकरण यानी पेड़ पौधे लगाने के लिए, ये सब चीज़ों के लिए पानी को उपलब्ध कराना और पानी के संरक्षण के लिए उनको सक्षम बनाने के लिए यानी कि पानी को वो लोग सेव करके रख सके, इसके लिए उनको उस कैपेबल उस कैपेसिटी के हिसाब से बनाने के लिए क्या किया गया है, ये हरियाली नामक एक कार्यक्रम चलाया गया है। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। और वो उन ब, उस बच्चे को भी कह रहा हूँ जिसने कमेंट किया था कि हरा भरा, तो बच्चे हरा भरा नहीं है वो, इसका जो हरियाली का मुख्य कह सकते हैं डेफिनेशन है आपकी बुक के अकॉर्डिंग, ये आप चौथे क्वेश्चन को पढ़ सकते हैं, ठीक है। एक नंबर के क्वेश्चन में कई बार पूछ लिया जाता है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, पांचवा प्रश्न क्या है कि व्यवसाय के अनुसार भारत की जनसंख्या को निम्न में वर्गीकृत किया जा सकता है। व्यवसाय के अनुसार बता रहे हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं बच्चों, चार ऑप्शन है। पहला है मुख्य श्रमिक, सीमांत श्रमिक, गैर श्रमिक, ठीक है। दूसरा है आपका सीमांत श्रमिक, घरेलू, औद्योगिक श्रमिक और गैर श्रमिक। तीसरा आपका खेतीहर मजदूर, सीमांत श्रमिक, गैर श्रमिक। और चौथा है आपका कृषक मुख्य श्रमिक, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर होगा बच्चों, ये ए वाला इसका सही उत्तर होगा, मुख्य श्रमिक, सीमांत श्रमिक और गैर श्रमिक, ठीक है। ये चीज़ है। इसको इंग्लिश में मेन वर्कर्स हो गया आपका, और इसी तरह से नॉन वर्कर्स इस तरह से होगा आपका, ठीक है। तो आई होप कि ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, ये छठा प्रश्न हमसे पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से किसने मानव विकास की अवधारणा विकसित की थी, ठीक है। तो यहाँ पर आप चार ऑप्शंस देख पा रहे होंगे। पहला आपका एल एन सी सैंपल, दूसरा है डॉक्टर महबूब उल हक, तीसरा आपका कंवर सेन, कंवर सेन नहीं है ये आपका, ये थोड़ा सा मिसटाइप हुआ है, छोड़िए इसको। और चौथा आपका ग्रिफिथ टेलर ने। तो इसका जो सही उत्तर होगा बच्चों, वो आप यहाँ पर छठे प्रश्न का वो होगा आपका जो बी वाला ऑप्शन है ना, डॉक्टर महबूब उल हक, इन्होंने मानव विकास की अवधारणा विकसित की थी, आप इस तरह से कह सकते हैं, ठीक है, ये चीज़ है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, सातवां प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे। सातवें प्रश्न में पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक वृक्षारोपण, वृक्षारोपण फसल नहीं है, ठीक है। तो पहला है कॉफ़ी, दूसरा है गन्ना, तीसरा है रबड़ और चौथा है गेहूँ। तो इसका सही उत्तर है बच्चों ये डी वाला, सॉरी बी वाला, गन्ना। जो गन्ना है आपका, मैं माफ़ी चाहूँगा, यहाँ पर वृक्षारोपण फसल की बात कर रहा है। तो जो वृक्षारोपण फसल की हम लोग बात करें तो गेहूँ जो है, मैं गन्ना बोल गया, गेहूँ जो है आपका वो वृक्षारोपण फसल नहीं है, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। आई होप कि ये क्वेश्चन भी आपको क्लियर हो गया होगा, सातवां क्वेश्चन। आगे चलते हैं, आठवां प्रश्न देख लेते हैं। आठवां प्रश्न हमसे क्या पूछ रहा है। आठवां प्रश्न पूछ रहा है बच्चों, निम्नलिखित में से कौन सा विकास का सबसे अच्छा वर्णन करता है, ठीक है। पहला है आकार में वृद्धि, दूसरा है आकार में स्थिर, तीसरा है गुणवत्ता यानी क्वालिटी में सकारात्मक परिवर्तन आना यानी पॉजिटिवली आना, चौथा है गुणवत्ता में एक साधारण सा परिवर्तन आना यानी क्वालिटी जो होता है उसमें एक नॉर्मल सा परिवर्तन आ जाना। तो ये आपका जो है सो कि आठवां प्रश्न है। तो आठवें प्रश्न का जो सही उत्तर होगा बच्चों वो सी वाला होगा, यानी कि ये जो सी वाला आप देख पा रहे हैं गुणवत्ता में सकारात्मक परिवर्तन आना, ये आप देख पा रहे होंगे, ये वाला सही ऑप्शन इसका होगा कि ये जो विकास है उसका सबसे अच्छा वर्णन करता है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, अगला प्रश्न है नौवां प्रश्न। नौवां प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे कि वर्तमान केंद्र सरकार द्वारा गंगा नदी की सफाई के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कार्यक्रम शुरू किया गया है? ठीक है, ये चीज़ है। तो यहाँ पर भी आप चार ऑप्शंस देख पा रहे होंगे बच्चों। पहला है आपका गंगा एक्शन प्लान, दूसरा है आपका नमामि गंगे, तीसरा है आपका गंगा नमामि एक्शन प्लान और चौथा है गंगा क्लीनिंग कह सकते हैं मिशन। तो इसका जो सही उत्तर है बच्चों नौवें क्वेश्चन का वो है आपका बी, नमामि गंगे। ठीक है, ये आपका कह सकते हैं इस क्वेश्चन का सही उत्तर है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, दसवां प्रश्न हमसे क्या पूछ रहा है। दसवें प्रश्न में पूछ रहा है बच्चों कि निम्नलिखित में से, ये स्क्रीनशॉट हो गया, कोई बात नहीं, इसको डिलीट करते हैं। ठीक है, निम्नलिखित में से मुख्य कौन सा कह सकते हैं मुख्य रूप से एक औद्योगिक शहर नहीं है। ठीक है, ये आपका दसवां प्रश्न हमसे पूछ रहा है। तो इसका सही उत्तर है बच्चों चंडीगढ़ मुख्य रूप से देखा जाए ना तो एक औद्योगिक शहर नहीं है आपका। तो आई होप कि ये क्वेश्चन भी आपको क्लियर हो गया होगा। आगे चलते हैं, ग्यारहवां प्रश्न देख लेते हैं बच्चों। ग्यारहवां प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे। ग्यारहवां प्रश्न पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक खनन विधि नहीं है। ध्यान रखिएगा, खनन विधि नहीं है। तो इसका जो सही उत्तर है बच्चों ये डी होगा आपका, शोधन जो है ये कह सकते हैं वो खनन विधि नहीं है। ठीक है, आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देख लीजिए बच्चों। बारहवां प्रश्न पूछ रहा है हमसे कि 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किसके प्रतिशत को दर्शाता है, मतलब निम्नलिखित में से किसके प्रतिशत को दर्शाता है। तो यहाँ पर पूछ भी रखा है भारत में शहरीकरण का स्तर कितना रहा है 2011 की जनगणना के अनुसार। और अगर आपको पता हो तो ये क्वेश्चन भी लगभग लगभग मैंने कवर किया था अपनी जो Geography की एमसीक्यू क्वेश्चंस वाली सीरीज चल रही थी उसके अंदर। तो इसका सही उत्तर है इकतीस दशमलव सोलह प्रतिशत इसका सही उत्तर होगा, भारत का जो शहरीकरण का जो स्तर था वो। ठीक है, आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देख लीजिए। तेरहवां प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे। तेरहवें प्रश्न में पूछ रहा है बच्चों कि भारत की जनगणना के अनुसार प्रवासन की गणना निम्नलिखित में से किस आधार पर की जाती है। तेरहवें प्रश्न में पूछ रहा है हमसे। तो इसका सही उत्तर है मूल स्थान और साथ ही निवास स्थान के आधार पर। ठीक है, आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देख लीजिए। चौदहवां प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे। चौदहवां प्रश्न पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से किसके माध्यम से ग्रामीण और शहरी के बीच कार्यात्मक संबंध स्थापित होते हैं। क्षेत्र के बारे में, एरिया के बारे में पूछ रहा है इस तरह से। तो चौदहवें प्रश्न का जो सही उत्तर होगा बच्चों वो होगा आपका दूसरा, कच्चे माल की आपूर्ति के माध्यम से। ठीक है, तो ये आपका चौदहवें प्रश्न का सही उत्तर होगा बी। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देख लीजिए बच्चों। अगला प्रश्न है पंद्रहवां प्रश्न। पंद्रहवें प्रश्न में पूछ रहा है ब्राज़ील में कॉफ़ी बागानों को जाना जाता है, मतलब ब्राज़ील के कॉफ़ी बागानों को जाना जाता है, तो उसको थर्ड ऑप्शन सही होगा, फेजेंडास कहते हैं इसको, ब्राज़ील के कॉफ़ी बागानों को, ठीक है। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देखिए, सोलहवां प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे कि निम्नलिखित में से कौन श्रम क्षमता दृष्टिकोण से क्षमता दृष्टिकोण यानी कैपेसिटी से बोल रहा है, संबंधित है, ठीक है। यहाँ पर तो सोलहवें प्रश्न का जो होगा आपका सही उत्तर वो अमर्त्य सेन जी होंगे, यानी कि ये वाला जो है ना बी, ये सही उत्तर होगा, अमर्त्य सेन। क्षमता दृष्टिकोण से संबंधित बात कर रहा है सोलहवां प्रश्न, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, सत्रहवां प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे। सत्रहवां प्रश्न पूछ रहा है कि हमारे देश के निम्नलिखित में से कौन से क्षेत्र में वर्षा की कमी और सूखा है, ठीक है, हमारे देश की बात कर रहा है सत्रहवें प्रश्न में। तो इसका सही उत्तर है आपका दक्कन का पठार, यहाँ पर जो है सो कि सूखा है और वर्षा की कमी देखने को मिलती है, ठीक है। तो आई होप कि ये क्वेश्चन भी आपको क्लियर हो गया होगा। आगे चलते हैं, अट्ठारहवां प्रश्न देख लीजिए बच्चों। अट्ठारहवें प्रश्न में क्या पूछ रहा है हमसे कि निम्नलिखित में से किस औपनिवेशिक महाशक्ति का इंडोनेशिया में गन्ने के बागान पर एकाधिकार था। अट्ठारहवां प्रश्न पूछ रहा है। तो इसका जो सही उत्तर है बच्चों वह है सी आपका डच, डच इसका सही उत्तर होगा। तो आई होप कि ये क्वेश्चन भी आपको क्लियर हो गया होगा बच्चों। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देख लीजिए, उन्नीसवां प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे। उन्नीसवां प्रश्न पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन कोर्ट टाउन का एक अच्छा उदाहरण है। उन्नीसवां प्रश्न पूछ रहा है। तो इसका सही उत्तर होगा बच्चों जयपुर जो है आपका कोर्ट टाउन का एक सही उदाहरण है, ठीक है। तो आई होप कि ये क्वेश्चन भी आपको क्लियर हो गया होगा। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देख लीजिए बच्चों, बीसवां प्रश्न क्या पूछ रहे हैं हमसे। तो बीसवां प्रश्न पूछ रहे हैं निम्नलिखित में से कौन सी अवधारणा मानव के प्राकृतिकरण से संबंधित है। बीसवां प्रश्न पूछ रहे हैं हमसे। तो इसका सही उत्तर होगा आपका पर्यावरण जो निय, नियतिवाद बोल रहे हैं, निश्चयवाद होना चाहिए वैसे ये, एक बार ये आप कंफर्म कर लीजिएगा, ठीक है। इक्कीसवें प्रश्न की ओर चलते हैं बच्चों। इक्कीसवां प्रश्न देखिए क्या पूछ रहा है हमसे। इक्कीसवां प्रश्न पूछ रहा है हमसे कि निम्नलिखित में से कौन सी ग्रामीण बंदोबस्त की मुख्य विशेषता है। यहाँ पर इक्कीसवां प्रश्न हमसे पूछ रहा है। तो इसका जो सही उत्तर है बच्चों ये आपका ए वाला होगा, प्राथमिक गतिविधियों से आर्थिक जरूरतों को प्राप्त किया जाता है, ये जो ग्रामीण बंदोबस्त होता है उसकी मुख्य विशेषता है। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला प्रश्न जो है सो कि हमसे क्या पूछ रहा है, ये बाईसवां प्रश्न है। बाईसवें प्रश्न में पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस क्षेत्र ने भारत में कुल जल का उच्चतम प्रतिशत उपयोग किया है। ठीक है, ये बाईसवां क्वेश्चन है। तो इसका सही उतार है, उदाहरण है आपका एग्जाम्पल है, कृषि क्षेत्र ने सबसे ज़्यादा जल प्रयोग करते हैं, मतलब कहते हैं, कह सकते हैं आप उपयोग किया जाता है कृषि क्षेत्र के अंदर, ठीक है, वाटर को सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। तेईसवें प्रश्न की ओर चलते हैं बच्चों। तेईसवां प्रश्न देखिए क्या पूछ रहा है हमसे। तेईसवां प्रश्न पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से आ, किसने नव निश्चयवाद की अवधारणा पेश की थी। तेईसवां प्रश्न है हमारा। तो इसका जो सही उत्तर है बच्चों ये बी वाला होगा, ग्रिफिथ टेलर ने नव निश्चयवाद की जो अवधारणा है उसको पेश की थी। तो आई होप कि ये क्वेश्चन भी आपको क्लियर हो गया होगा।
आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, जो आपका चौबीसवां प्रश्न है वो क्या पूछ रहा है हमसे। चौबीसवां प्रश्न पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता आयु और कौशल चयन से प्रतिकूल रूप से प्रभावित नहीं हुई है, प्रवास के आधार पर बोल रहा है, ठीक है। तो चौबीसवें प्रश्न का जो सही उत्तर होगा ये ए होगा, ग्रामीण क्षेत्रों में कामकाजी आबादी में गिरावट, ये चीज़ हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। तो ये चौबीसवां प्रश्न था बच्चों आपका। अब आगे चलते हैं, अब हम आ चुके हैं अपने सेक्शन बी की तरफ, यानी कि खंड जो हमारा ख है उसके अंदर आ चुके हैं। इसमें पहला प्रश्न है सेक्शन बी के अंदर कि अफ्रीका जो आपका महाद्वीप है उसमें सबसे बड़ा भौगोलिक क्षेत्र वाला देश जो है वो हमें चुनना है, जो आपका पच्चीसवां प्रश्न है। तो पच्चीसवें प्रश्न का सही उत्तर होगा आपका अल्जीरिया जो है आपका सबसे बड़ा भौगोलिक क्षेत्र वाला देश है आपका। तो आई होप कि ये क्वेश्चन भी आपको क्लियर हो गया होगा। एक्चुअली ये मैप के क्वेश्चन है जो मैप में आपको आगे दिखाने वाला हूँ अभी आपको, तो उन्हीं के अंदर ये सारी चीज़ें आपको भरनी है, ठीक है। आगे चलते हैं, छब्बीसवां प्रश्न देख लीजिए बच्चों। छब्बीसवां प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे कि निम्नलिखित में से कौन सा यूरोप में प्रचलित वाणिज्यिक अनाज की कृषि सॉरी की खेती का एक क्षेत्र है। छब्बीसवां प्रश्न है, तो इसका सही उत्तर होगा आपका स्टेप्स जो है आपका, ये सही उत्तर होगा इसका, ठीक है, छब्बीसवां प्रश्न का। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, सत्ताईसवां प्रश्न। सत्ताईसवां प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे कि निम्नलिखित में से कौन उत्तरी अमेरिका का एक क्षेत्र है जो निर्वाह संग्रहण संग्रह का अभ्यास करता है, ठीक है, सत्ताईसवां प्रश्न है। तो इसका सही उत्तर होगा आपका बच्चों उत्तरी कनाडा जो है इसका सही उत्तर होगा, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए, अट्ठाईसवां प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे। अट्ठाईसवां प्रश्न पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा टर्मिनल स्टेशन ट्रांस कनाडा कनाडाई रेलवे को जोड़ता है। अट्ठाईसवां प्रश्न है आपका। तो इसका सही उत्तर है बच्चों हैलीफैक्स और वैंकूवर जो है आपका, ये आपने पढ़ा होगा, ये इसका सही उत्तर है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देख लीजिए, उनतीसवां प्रश्न है और यहाँ पर मैप भी आ गया है तो मैप को भी एक बार डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ है। तो उनतीसवें प्रश्न में हमसे पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे अधिक उपयोग किए जाने वाला अंतर्देशीय जलमार्ग है, यानी अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेशनल जलमार्ग है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन देख सकते हैं आप। तो इसका जो सही उत्तर है बच्चों वो सी आपका राइन जो जलमार्ग है, राइन नदी जलमार्ग, इसका सबसे ज़्यादा यूज़ होता है। अब देखिए वापस से एक बार यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये मैप आप देख पा रहे होंगे, ठीक है। तो इस मैप के अंदर क्या है कि क्वेश्चन करके आपको दिख रहा होगा, अगर आप ध्यान से देख रहे होंगे तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, अट्ठाईस, छब्बीस, पच्चीस, उनतीस। तो इन मैप के अंदर ही जो मैंने आपको ऊपर मतलब पीछे बताया ना, क्वेश्चन नंबर पच्चीस के अंदर क्या ऑप्शन है, ये सारा जो ऑप्शंस था जो मैंने आपको ऑप्शन सही बताए हैं वो सारा इसी के अंदर भरना था, ठीक है। एक्चुअली ये मैप वर्क था आपका। तो आई होप कि यह समझ गए होंगे। जो जो मैंने आपको पच्चीसवें क्वेश्चन का आंसर बताया वो यहाँ आपको पच्चीसवें क्वेश्चन में भरना है, छब्बीसवें में बताया वो छब्बीसवें में भरना है। इसी तरह से जो लास्ट यानी अभी उनतीसवें में बताया मैंने आपको राइन नदी जलमार्ग, तो ये उनतीसवें का यहाँ पर आपको भरना था। ये देखिए ये उनतीसवां दिख रहा है ना, यहाँ पर आपको भरना था। तो ये मैप, मैप वर्क था आपका। तो आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा। अब आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न आता है हमारा, वो आता है यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रश्न नंबर 30 से लेकर 48 तक की बात कर रहे हैं। इसमें से कोई आपको 15 प्रश्न करने हैं, ठीक है। तो प्रश्न नंबर जो हमारा 30 है उसके अंदर कथन और कारण दे रखा है। तो पहले देख लीजिए ध्यान से क्या बोल रहा है यहाँ पर तीसवें प्रश्न में कि निम्नलिखित कथन पर विचार करें और दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प का चयन करें। पहला है सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी के दौरान जनसंख्या में तेजी से वृद्धि हुई। दूसरा है सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी के दौरान विश्व व्यापार का विस्तार एक महत्वपूर्ण कह सकते हैं कारण है, ठीक है। तो इसी के बारे में हमें बताना है कि पहले और दूसरे कथन के बारे में कि कौन सही है कौन गलत है। तो यहाँ पर आप तीसवें प्रश्न के अंदर चार ऑप्शंस देख पा रहे होंगे, ठीक है। पहला है आपका केवल एक सही है, दूसरा है केवल दो सही है, तीसरा है दोनों ही गलत है, और चौथा है दोनों कथन सही है और कथन दो कथन की सही व्याख्या नहीं मतलब करता है, सॉरी, ठीक है। तो तीसरा जो क्वेश्चन है आपका उसका जो सही उत्तर है वो आपका डी है, ठीक है। तो आई होप कि ये क्वेश्चन भी आपको क्लियर हो गया होगा। आगे चलते हैं बच्चों, इकतीसवां प्रश्न देखिए। इकतीसवां प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे। इकतीसवें प्रश्न में ये पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है मानव विकास के स्तंभ संकेतक, ठीक है। तो यहाँ पर भी आप चार ऑप्शन देख पा रहे होंगे बच्चों। इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका सी। यहाँ पर देख सकते हैं उत्पादकता संसाधन का उपयोग भविष्य को ध्यान में रखकर किया जाना चाहिए, ये चीज़ है, ठीक है। आई होप कि ये क्वेश्चन भी आपको क्लियर हो गया होगा। अगला प्रश्न देखते हैं बच्चों, बत्तीसवां प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे। बत्तीसवां प्रश्न पूछ रहा है कि प्रत्येक समुदाय टी रे, रेडिएशन के मामले में एक अच्छी तरह से पहचान पहचाने गए क्षेत्र पर कब्जा कर लेता है। उपयुक्त रेखा निम्नलिखित में से किस गतिविधि की एक महत्वपूर्ण विशेषता है? बत्तीसवां प्रश्न है। तो इसका जो सही उत्तर है बच्चों ये बी वाला है आपका, यानी कि खाना बदोश पशुपालन, ये इसका सही उत्तर होगा। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है आपका तैंतीसवां प्रश्न। तैंतीसवें प्रश्न में पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन स्मार्ट सिटी मिशन के संबंध में आ, सही नहीं है, ठीक है। तैंतीसवां प्रश्न बोला है हमसे। तो तैंतीसवें प्रश्न का जो सही उत्तर होगा बच्चों, बेरोजगारी में वृद्धि होता है ना, तो समाज कह सकते हैं स्मार्ट सिटी नहीं बन रहा है आपका, तो ये इसका सही उत्तर होगा। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, चौंतीसवां प्रश्न क्या पूछ रहे हैं हमसे कि निम्नलिखित में से कौन प्रवास का पर्यावरणीय परिणाम नहीं है। चौंतीसवां प्रश्न हमसे पूछ रहा है। तो इसका जो सही उत्तर होगा बच्चों सही उत्तर होगा आपका बी वाला, यानी कि विविध संस्कृति का मिश्रण जो है प्रवास का पर्यावरणीय परिवर्तन नहीं है। ठीक है, आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, पैंतीसवां प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे कि हिमालयी क्षेत्रों में निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति की गतिविधियों से जुड़ी हुई ट्रांस ह्यूमन्स, यहाँ पर इस तरह से बात कर रहा है, ठीक है, यानी कि हिमालयी जो क्षेत्र होते हैं उनमें से निम्नलिखित में से कौन सी जनजातियों की गतिविधि जुड़ी हुई है ट्रांस ह्यूमन्स, ये लास्ट में बोला गया है, ठीक है। तो इसका सही उत्तर है बकर बकरवाल कह सकते हैं आप, ठीक है, ये सी इसका सही उत्तर होगा, बकरवाल। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, अगला है आपका छत्तीसवां प्रश्न कि कॉलम एक को कॉलम दो से सुमेलित कीजिए और दिए गए विकल्पों की सहायता से मतलब ए चुनिए। तो ये आपका छत्तीसवें प्रश्न के अंदर एक तरह से मिलान कह सकते हैं आप, ठीक है। तो छत्तीसवें प्रश्न का सही उत्तर आप देखिए तो कुछ इस तरह से होगा आपका। यहाँ पर देखिए अम्बाला, मुगल सराय, इस तरह से यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर होगा बच्चों छत्तीसवें का, आ, वो मैं आपको यहाँ पर स्क्रीनशॉट लगा दूंगा, ठीक है। कुछ इस टाइप से होगा कि मतलब पहले का आपका चौथा होगा, ठीक है। अम्बाला जो है आपका गैरीसीन नगर है, वैसे स्क्रीनशॉट लगाने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर आप देख लीजिए पहले का जो आपका चौथा होगा यानी कि गैरीसीन टाउन होगा, दूसरे का आपका दूसरा होगा यानी कि मुगल सराय जो है परिवहन शहर है, तीसरा यानी कि अकलेश्वर जो है थर्ड, उसका पहला होगा ये खनन नगर है, ठीक है। और चौथा जो है आपका उसका तीसरा होगा यानी कि अलीगढ़ जो है वो एक शैक्षिक शहर है। और पांचवा है शिमला, वो क्या है आपका शिमला, इसका जो सही उत्तर है वो ये एक पर्यटन वाला शहर है। और छठा जो है आपका सहारनपुर जो है ये एक वाणिज्यिक शहर है। इस तरह से आपको मिलान करना है। तो ये स्क्रीनशॉट लगाने की ज़रूरत नहीं है, ये आप आई होप समझ गए होंगे, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, सैंतीसवां प्रश्न क्या पूछ रहे हैं हमसे कि यह युग कंप्यूटर और परिष्कृत सांख्यिकी परिष्कृत सांख्यिकी उपकरणों के उपयोग द्वारा चिन्हित किया गया था। भौतिक के जो आपका भौतिक यानी फिजिक्स के नियमों के अक्सर थे, मतलब उसके अनुसार बोल रहा है, मानचित्र और विश्लेषण के लिए लागू किया गया सही विकल्प का चयन करें, ठीक है। सैंतीसवां प्रश्न है, थोड़ा ज़्यादा ही हिंदी में ट्रांसलेट हो गया है, तो जो सैंतीसवां प्रश्न है उसको आप, मैं एक बार रिक्वेस्ट करूंगा आपसे कि उसका इंग्लिश भी देख लीजिए। तो सैंतीसवें प्रश्न का सही उत्तर है आपका डी, स्थानिक संगठन जो है आपका सैंतीसवें प्रश्न का सही उत्तर होगा, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देख लीजिए बच्चों। अगला प्रश्न है आपका अड़तीसवां प्रश्न, इसमें पूछ रहा है कि प्रवास की निम्नलिखित में से किस धारा में अंतर्राष्ट्रीय, मतलब अंतर्राज्यीय लिखा है यानी इंटरनेशनल होगा या अंतर्राष्ट्रीय, और दोनों क्षेत्रों में महिलाओं का वर्चस्व है, ठीक है।
तो ये चीज़ है अड़तीसवां प्रश्न। तो अड़तीसवें प्रश्न का सही उत्तर है आपका ग्रामीण से ग्रामीण आप लिख दीजिएगा तो ये सही उत्तर होगा आपका। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, उनचालीसवां प्रश्न। उनचालीसवें प्रश्न में क्या पूछ रहे हैं हमसे कि निम्नलिखित में से कौन सा कॉलम सही सुमेलन नहीं है, गतिविधि विशेषताओं के आधार पर बोल रहा है, ठीक है, उनचालीसवां प्रश्न। तो इसका सही उत्तर है आपका डी, मछली पालन अंगूर की खेती, यह आपका सही उत्तर नहीं है, ठीक है, मतलब सही उत्तर ही है लेकिन ये जो कॉल कह सकते हैं सुमेलन है वो सही नहीं बैठ रहा है। आगे चलते हैं, चालीसवां प्रश्न देख लीजिए बच्चों। चालीसवां प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे कि निम्नलिखित जो हमारा यहाँ पर दिया गया है, तीन चार जो आपके यहाँ पर दिए गए हैं, अभी मैं बताऊंगा आपको, विशेषताओं पर विचार करें और उन्हें जोड़ने के बाद सही शीर्षक चुनें। यानी कि जो विशेषताएं दिए गए हैं आपको यहाँ पर, इन पर विचार करना है आपको और उसके बाद आपको सही शीर्षक जोड़ना है, ठीक है। तो कई सारी विशेषताएं हैं, आप पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हैं, मैं डायरेक्ट इसका आंसर बता देता हूँ। जो चालीसवां प्रश्न है उसका सही उत्तर होगा आपका यहाँ पर विकल्प में आप देख सकते हैं, वो होगा आपका अर्ध संकुलन या खंडित, ठीक है, यानी कि बी इसका सही ऑप्शन होगा, ठीक है, इस तरह से। तो यहाँ पर ये देख सकते हैं आप, ये तीन चार आप तीन दे रखे हैं बेसिकली, ठीक है, तो इसका सही उत्तर ये होगा। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, इकतालीसवां प्रश्न बोल रहा है कि निम्नलिखित पर विचार करें और दिए गए विकल्पों में से सही का चयन करें। ये भी उसी टाइप से क्वेश्चन है। तो यहाँ पर क्या बोल रहा है हमसे, ये बोल रहा है कि निम्न स्तर के क्षेत्रों में कार्य भागीदारी दर अधिक होती है, आर्थिक विकास द्वितीय, दूसरा बोल रहा है हमारा, ये पहला था, निर्वाह करने के लिए मैनुअल श्रमिकों की आवश्यकता होती है या निकट निर्वाह आर्थिक गतिविधि, ठीक है। ये हिंदी में ट्रांसलेट हो गया बेसिकली। अगर आप इसका इंग्लिश पढ़ना चाहें तो इंग्लिश का जो पेपर आता है, मतलब सैम्पल पेपर आता है जियोग्राफी का, जो सीबीएसई प्रोवाइड करवाता है, उसमें आप देख सकते हैं, ठीक है। तो जो इकतालीसवां प्रश्न है इसका जो सही उत्तर होगा बच्चों ये बी होगा आपका, यानी कि दोनों ही कथन सही है और जो कथन दूसरा है वो पहले की सही व्याख्या करता है, ठीक है, ये चीज़ है। हिंदी में कुछ इस तरह से कथन थे, इंग्लिश में आप देखना चाहे तो देख सकते हैं। अ-, अगला प्रश्न देखिए, अगला है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, वही चीज़ है, इस पर विचार करना है और बताना है कि अंगूर की खेती भूमध्य सागरीय कृषि की विशेषता है, और दूसरा बोल रहा है कि उच्च गुणवत्ता वाले अंगूरों से मदिरा का उत्पादन यानी दारू का उत्पादन किया जाता है और निम्न अंगूरों को सुखाया जाता है और किशमिश वगैरह बनाया जाता है इस टाइप से, ठीक है। तो ये जो आपका सही उत्तर है आपका वो बी होगा, यानी कि एक और दो दोनों ही सही है आपका। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे, अ, अगला प्रश्न है <laughs> 43 यानी कि तैंतालीसवां प्रश्न। तो तैंतालीसवें प्रश्न में बोल रहा है कि कॉलम एक को कॉलम दो से सुमेलित कीजिए और दिए गए विकल्पों की स-, अ, सहायता से सही उत्तर चुनिए, ठीक है। यहाँ पर ये हमसे बोल रहा है। तो बेसिकली यहाँ पर एक चीज़ भी पढ़ सकते हैं, कृपया अंग्रेजी का सैंपल पेपर देखें। वो ऐसा इसीलिए लिखा है मैंने बच्चों क्योंकि इसको हिंदी में ट्रांसलेट करके सब कुछ सेट करना एक फॉर्मेट के हिसाब से वो काफ़ी टफ हो रहा था, इसीलिए इस टाइप से मैंने लिख दिया बच्चों कि मतलब कृपया अंग्रेजी का सैंपल पेपर देखें। अभी मैं इसको इंग्लिश में जो मतलब इंग्लिश का सैंपल पेपर आया है उसके अकॉर्डिंग आपको जो है सो कि ये सॉल्व करके दिखाता हूँ, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पर मैं अभी दिखाने वाला हूँ आपको। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बच्चों फोर्टी थ्री वाला जो हमारा है यानी कि तैंतालीसवां क्वेश्चन, ये कुछ इस टाइप से यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, ठीक है। तो जो तैंतालीसवां क्वेश्चन है ये इस तरह से मिलान है बेसिकली, अगर आप ध्यान से देख पा रहे हो तो आपको दिख रहा होगा, मिलान करना है आपको। और यहाँ पर कई सारी चीज़ें हैं, जैसे कि देखिए यमुना है पहला, तो इसको मिलान करना है। तो पहले का जो सही उत्तर होगा यमुना, वो होगा आपका दिल्ली एंड इटावा, ठीक है, ये रिवर्स के बारे में बोल रहा है। दूसरा है आपका काली, यानी रिवर्स को मतलब कहाँ बहती है इस टाइप से, पॉल्यूटेड प्लेस जो है आपका प्रदूषित जगहों से मिलाना है, ठीक है, मतलब कहाँ प्रदूषित रहती हैं ये नदियाँ, इस टाइप से है ये। तो पहला यमुना जो है वो दिल्ली में है और इटावा में है, ठीक है। उसी तरह से जो आपका दूसरा है उसका पांचवा है सही उत्तर, यानी कि काली जो है वो मुजफ्फरनगर में है, काली नदी के बारे में जो बात कर रहा है। और तीसरा जो है आपका गोमती नदी जो है आपका, उसका सही उत्तर है ये चौथा वाला, ये लखनऊ के अंदर जाकर के पॉल्यूटेड होती है, इस टाइप से होगा, ठीक है। और जहाँ तक मैं सही हूँ, और चौथा जो है आपका उसका तीसरा होगा, यानी साबरमती जो है आपका वो अहमदाबाद के वहाँ पर जाकर पॉल्यूटेड प्लेस है ये, यानी कि प्रदूषित जगह है साबरमती का। और उसी हिसाब से पांचवा जो गंगा है आपका, वो आपका कह सकते हैं कानपुर और वाराणसी के अंदर सबसे ज़्यादा गंदा देखने को मिलता है। उसी हिसाब से मूसी जो है आपका वो हैदराबाद के अंदर सबसे ज़्यादा गंदा देखने को मिलता है आपको, ठीक है। तो इस तरह से ये मिलान करना था, इसको हिंदी में मैं मतलब ट्रांसलेट तो कर लिया था, लेकिन इसको एक पैटर्न के अनुसार, जैसे ये है ना मिलान के लिए थोड़ा सा गैप होता है बीच में, ये देख रहे हैं आप गैप, तो ये गैप करने में मतलब काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आ रहा था, इसलिए मैंने इसको इंग्लिश में ही आपको बता दिया। आगे चलते हैं, अब हम चौवालीसवां प्रश्न देख लीजिए बच्चों। चौवालीसवां प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे कि वर्ष 2015 में किशोर को उचित शिक्षा देने के लिए एक नीति बनाई गई थी, मार्गदर्शन और उनकी प्रतिभा का बेहतर विकास होना चाहिए, वो सही उत्तर का आपको चयन करना है। तो जो आपका फोर्टी फोर्थ यानी चौवालीसवां क्वेश्चन है उसका सही उत्तर है आपका कौशल विकास और उद्यम, उद्यमिता, ठीक है, ये चीज़ है। तो इसका इंग्लिश में होगा स्किल डेवलपमेंट एंड एंटरप्रेन्योरशिप, ठीक है, इस तरह से जो एंटरप्रेन्योर होते हैं। अगर मैं प्रोनाउंसिएशन में यानी कि बोलने में थोड़ी सी गलती कर रहा हूँ तो आप अपना एडजस्ट कर लीजिएगा, लेकिन इसी हिसाब से आपका आंसर होगा, ठीक है। फोर्टी फाइव यानी कि पैंतालीसवां क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है विकास के शहरों के आधार पर, ठीक है। फोर्टी फाइव यानी कि पैंतालीसवां है आपका, यहाँ पर बोल रहा है which of the following pairs is not matched correctly, तो इसका सही उत्तर है सी कोलकाता ऑन कल्चर बेसिस, ठीक है, यानी कि कोलकाता संस्कृति के आधार पर सी इसका सही उत्तर होगा। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न भी वही चीज़ आ गया कि यहाँ पर भी कॉलम एक को कॉलम दो से सुमेलित यानी सही विकल्पों में चुनना है हमें, और इसके लिए भी कृपया हमें अंग्रेजी का सैंपल पेपर देखना होगा। तो फटाफट अंग्रेजी का सैंपल पेपर देख लेते हैं बच्चों। तो ये देख सकते हैं आप बच्चों, छियालीसवां प्रश्न जो है इसके अंदर बोल रहा है कि मैच द कॉलम, यानी कि कॉलम्स को हमें मैच करना है। कॉलम वन के अंदर हमें सिटीज़ के बारे में दिखा रखा है, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। कॉलम टू के अंदर टाइप ऑफ सिटीज़ के बारे में बता रखा है, ठीक है, तो ये हमें बताना है। तो इसका सही उत्तर एक बार हम लोग देख लेते हैं। पहला जो है आपका, उसका सही उत्तर होगा आपका तीसरा, यानी कि जो जमशेदपुर है वो इंडस्ट्रियल टाउन है, ठीक है, कह सकते हैं एक औद्योगिक टाउन कह सकते हैं इसको आप, जमशेदपुर। और दूसरा जो है उसका पांचवा हो गया, यानी कि भुवनेश्वर जो है आपका वो एडमिनिस्ट्रेटिव टाउन है भुवनेश्वर, ठीक है। तीसरा है आपका गाजियाबाद, तीसरे का जो सही उत्तर होगा आपका वो सैटेलाइट टाउन है आपका। और चौथा है आपका मसूरी जो है आपका वो आ, कह सकते हैं पहला होगा चौथे का, यानी कि समर रिजॉर्ट्स है यहाँ पे, ठीक है। और उसी तरह से गोवा जो है चौथे का चौथा होगा, सॉरी पांचवे का चौथा होगा। गोवा जो है आपका कमर्शियल पोर्ट है आपका। तो इस तरह से आपको ये जो खाली स्थान है वो भरने थे। तो आई होप कि ये क्वेश्चन भी आपको क्लियर हो गया होगा बच्चों। अब आगे चलते हैं, अब हम जो नॉर्मली अपना कर रहे थे वो देख लेते हैं एक बारी। यहाँ पर अगला प्रश्न देखिए, सैंतालीसवां प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे। सैंतालीसवां प्रश्न पूछ रहा है कि निम्नलिखित कथन पर विचार करें और उनके लिए सही विकल्प चुनने के बजाय, मतलब सही विकल्प चुनिए, इस तरह से दे रखा है। तो ये कथन है, पहला है कि अवैध शिकार के लिए कई प्रजातियाँ अब लुप्त या लुप्त होने के कगार पर हो गई हैं। शुरुआती शिकारियों ने पत्थर, टहनियों और या तारों से बने आदि औजारों का इस्तेमाल किया ताकि मारे गए जानवरों की संख्या सीमित थी। इस टाइप से यहाँ पर कथन और कारण दे रखा है, तो हमें यहाँ पर बताना है। तो इसका जो सही उत्तर है बच्चों वो सी है आपका, यानी कि कथन पहला जो है और दूसरा दोनों ही सही है, ठीक है, ये चीज़ है। आगे चलते हैं, अड़तालीसवां प्रश्न देख लेते हैं बच्चों। अड़तालीसवां प्रश्न है कि निम्नलिखित दो स्तंभों के सही जोड़ बनाए और सही का चयन करें, यानी कि इसमें अवधि यानी कि पीरियड दे रखा है और अप्रोच यानी कि दृष्टिकोण दे रखा है, ठीक है। तो जैसे खाली स्थान में दो अलग अलग होता है ना, तो उसी हिसाब से ये अलग है, ये अलग है, बीच में गैप मान लीजिएगा आप, ठीक है, ये चीज़ है। तो अड़तालीसवें का जो सही उत्तर है बच्चों वो ए है आपका, यानी कि प्रारंभिक सॉरी प्रारंभिक औपनिवेशिक काल का अन्वेषण और विवरण, इस टाइप से आप इसको लिख सकते हैं, इसका सही उत्तर है, ठीक है, ये है।
ए वाला कह सकते हैं, पहले का ए, दूसरे का डी, तीसरे का बी और चौथे का सी, ये वाला आंसर है इसका, ये वाला नहीं था, सॉरी, ये पहले वाला यहाँ नहीं का, ये जो पहले वाला है ना, ये वाला इसका सही उत्तर होगा। ठीक है, तो मैच कर लीजिएगा किस टाइप से कि नहीं है। आगे चलते हैं, अगला देखिए, अब आ गए हैं हम सेक्शन सी के अंदर। सेक्शन सी के अंदर स्रोत आधारित प्रश्न है, प्रश्न संख्या आपका उनचास से लेकर बावन तक करना अनिवार्य है, यानी कि करना ही करना है। और आगे चलिए, यहाँ पर है जल क्रांति अभियान 2015 के बारे में बोल रहा है ये, 2015-16 बेसिकली, और ये ग्राफ जो है वो हम देखेंगे अभी आगे। ठीक है, तो ये चीज़ है। तो इस ये कह लीजिए पैराग्राफ है, पैराग्राफ को पढ़ना है आपको, पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हैं वीडियो को पॉज करके, और फिर हमें उत्तर देना है। तो यहाँ पर ये पैराग्राफ है, अगर आप वीडियो को पॉज करके पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ लीजिए, मैं डायरेक्ट आंसर इसका आपको बताऊंगा। यानी फोर्टी नाइन्थ वाला जो हमारा क्वेश्चन है, यहाँ पर बोल रहा है हमसे कि वर्तमान समय में विश्व जल की तीव्र कमी का सामना कर रहा है। ठीक है, फोर्टी नाइन्थ वाला वो इसलिए कर रहा है क्योंकि जलवायु परिवर्तन हो रहा है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए, पचासवां प्रश्न क्या पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन भारत में मॉडल कमांड एरिया की विशेषता नहीं है। पचासवां प्रश्न है, तो इसका सही उत्तर है डी, खाद्य सुरक्षा और लोगों की आजीविका से कोई सरोकार नहीं है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, इक्यावनवां प्रश्न कि जल क्रांति अभियान का उद्देश्य किसके माध्यम से प्राप्त किया जाता है। तो यहाँ पर इक्यावनवां प्रश्न देख सकते हैं आप, तो इसका सही उत्तर है बच्चों पारंपरिक ज्ञान के साथ आधुनिक तकनीक का मिश्रण करके। आगे चलते हैं, बावनवां क्वेश्चन देखते हैं कि जल क्रांति अभियान का मुख्य उद्देश्य डैश के माध्यम से जल सुरक्षा सुनिश्चित करना होता है। बावनवां प्रश्न है, तो इसका सही उत्तर होगा प्रति व्यक्ति पानी की उपलब्धता के आधार पर। ठीक है, आगे चलते हैं, अब हमारा है ग्राफ आधारित प्रश्न कह सकते हैं, जिसके अंदर बोल रहा है कि निम्नलिखित में से किन्हीं तीन प्रश्नों को करें छप्पन से लेकर तिरपन से लेकर छप्पन तक। तो दिए गए ग्राफ का ध्यानपूर्वक अध्ययन कीजिए और निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो यहाँ पर आप एक ग्राफ देख पा रहे हैं, वीडियो को पॉज करके देखिए इस ग्राफ को ध्यान से। ठीक है, इसके अंदर कई सारी चीज़ें बता रखी हैं। अब डायरेक्ट मैं इसका क्वेश्चन लूँगा और आंसर आपको बताऊँगा। ठीक है, तो तिरपनवा क्वेश्चन देखिए, 53 वाला जो हमारा क्वेश्चन है, इसमें पूछ रहा है कि ग्राफ के अनुसार जनसंख्या में प्राकृतिक वृद्धि कैसे होती है। ग्राफ के अनुसार पूछ रहा है, तो ये इसका सही उत्तर है जन्म दर माइनस मृत्यु दर। तो इस हिसाब से आपका प्राकृतिक वृद्धि होती है। आगे चलते हैं, अगला है चौवनवा प्रश्न कि उच्च उतार चढ़ाव वाली अवस्था से निम्न उतार चढ़ाव वाली व्यवस्था में संक्रमण क्या दर्शाता है। चौवनवा प्रश्न है, तो इसका सही उत्तर है आपको ये ग्रामीण कृषि अर्थव्यवस्था से शहरी औद्योगिक अर्थव्यवस्था में बदलाव यानी कि चेंज दिखाता है हमें। आगे चलते हैं, पचपनवा प्रश्न यानी 55 वाला क्वेश्चन जो है, दिए गए ग्राफ से आप विकासशील देशों में क्या स्थिति का अनुमान लगा सकते हैं। पचपनवा प्रश्न है, तो इसका सही उत्तर है उच्च जन्म दर और निम्न जन्म दर के आधार पर। ठीक है, आगे चलते हैं, छप्पनवा क्वेश्चन देखिए, 56 जो क्वेश्चन है आपका, जनांकिकीय संक्रमण की किस अवस्था में जनसंख्या विस्फोट हुआ था? छप्पनवा प्रश्न है। तो इसका सही उत्तर है आपका बी वाला, दूसरा जो स्टेज है उसके अंदर, दूसरे चरण के अंदर, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए। अगला है डाटा, यानी कि आंकड़े के आधार पर आधारित प्रश्न है। यहाँ पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं तीन प्रश्नों का उत्तर देना है आपको। छप्पन संतावन से लेकर साठ तक है आपका, ठीक है। तो ये एक डाटा दिया गया है, आंकड़ा दिया गया है, इसको आप वीडियो को पॉज करके पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं, ठीक है। मैं डायरेक्ट इसके क्वेश्चंस लेता हूँ और आपको आंसर्स बताऊँगा इसके, ठीक है। आगे चलिए, तो अब यहाँ पर हम क्वेश्चंस को पढ़ते हैं और उसका आंसर देते हैं। तो संतावनवा यानी फिफ्टी सेवन वाला जो क्वेश्चन है हमारा, वो पूछ रहा है कि भारत में किस वर्ष नकारात्मक जनसंख्या वृद्धि दर जो है देखी गई थी। तो इसका सही उत्तर है बच्चों संतावनवें प्रश्न का वो है 1921 के अंदर, बी वाला जो इसका सही उत्तर है, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए, फिफ्टी एट यानी कि अंठावनवा क्वेश्चन, भारत में जनसंख्या की उच्चतम दर्ज की गई वृद्धि दर क्या थी? अंठावनवा क्वेश्चन है, तो वो है आपका बी, यानी कि आ, कह सकते हैं बी है, लगभग लगभग होना चाहिए वैसे तो, जहाँ तक मुझे याद आ रहा है। इसका जो सही उत्तर होगा अंठावनवे का वो होगा आपका चौबीस पॉइंट अस्सी करके होगा, ठीक है, यानी कि चौबीस पॉइंट अस्सी ये होगा आपका, और ये बी इसका सही उत्तर होगा। आप देख लीजिएगा यहाँ पर ट्रांसलेशन में थोड़ी सी गलती हुई है, ठीक है, ये होगा। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है फिफ्टी नाइन यानी उनसठवां प्रश्न कि भारत में निरपेक्षता, ठीक है, की संख्या संख्या के दृष्टिकोण से सर्वाधिक वृद्धि किस वर्ष दर्ज की गई है? फिफ्टी नाइन यानी उनसठवां क्वेश्चन है, तो इसका सही उत्तर है बच्चों ऑप्शन ए 2001 के अंदर। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए, साठवां प्रश्न है हमारा आखिरी प्रश्न इस सैंपल पेपर का कि जनसंख्या वर्ष यानी कि जो हमारा पॉपुलेशन जो ईयर था वो 1911 से जनसंख्या वर्ष 2011 के बीच कितनी जनसंख्या वृद्धि दर्ज की गई है हमारी, ठीक है। तो इसका सही उत्तर है ये डी वाला है, ठीक है, यानी कि जो ये डी वाला आप देख सकते हैं ना, यानी कि इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख दस लाख करोड़ दस करोड़, यानी कि इतनी ज़्यादा मात्रा में जो हमारी जो जनसंख्या है उसके अंदर वृद्धि दर्ज की गई इतनी ज़्यादा। और एक टाइम आएगा आगे चल के ये देखिएगा कि दुनिया में, पूरी दुनिया में आज के टाइम पे हम दूसरे नंबर पे हैं, नंबर वन पोजीशन ला के दिखाएंगे जनसंख्या के मामले में भारत, ठीक है। तो ये चीज़ है। तो बस बच्चों यही था आज का ये वीडियो, बहुत ज़्यादा मेहनत लगा आज का ये वीडियो बनाने में। और अभी जो मैं ये वीडियो कंप्लीट कर रहा हूँ बना करके, अपलोड तो पता नहीं किस टाइम होगा, साढ़े सात बज रहे हैं शाम के, ठीक है। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और बता दीजिए कि ऐसा यूनिक कंटेंट सिर्फ आपको all C B S E education in Hindi पर ही मिलेगा। तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, बस इतना कहूँगा आपसे। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। अगर आप नए हैं इस चैनल पे तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक के लिए खुश रहिए, खुश रखिए सभी को। जय हिंद, वंदे मातरम।